हालो इस्टूडेंट वेलकम टू पीवियार इस्टडी जैसा कि आप जानते हैं कि सामको साथ वज़े से आप हर दिन देखते हैं क्लास नाइन्थ के एंसी आरिटी मैथमेटिक्स तो यह जो क्लास होगी यूपी बोर्ड सीवेसी बोर्ड या कोई भी बोर्ड है अगर आपका का एंसी आरिटी पैटर्न है तो सब के लिए इंप्वर्टेंट है इक्सरसाइज 7.1 वॉक्षर नमबर सेबन तो आप सबी याद रखना कौन सा इक्सरसाइज है 7.1 का कुष्चन नमबर सेबन आजहन देखेंगे द्हान से देखना पहले आप सवाल देखिए फिर आम इसक पित्र भी देखते जाओ साथ में, A, B, ये, क्या है, एक रेखा खंड है, आगे कहता है, और P, इसका मद्दबिंदु है, ये जो बिंदु है, ये इसको क्या कर रहा है, आदा-दा दो भाग में बाड़ता है, मद्दबिंदु का मतलब ये, जैसे ये रेखा मानलो, 4 अगर से सेंटिमेटर की है तो इसका मद्द बिन्दू यहां पर दो सेंटिमेटर पर होगा इसको क्या बोलते हैं मद्द बिन्दू बोलते हैं आगे देखो क्या कहता है कुष्चन पढ़ते हैं डी और ए रेखाखंड ए बी के एक ही और इस्थित दो बिन्दू इस परकार हैं डी और और ई कहां पर है यह देखो D और E कह रहा है कि रेखा-खंड A,B के एक ही और इस्थित है कि दो पिंदू इस प्रकार से हैं किस प्रकार से हैं देखो आगे लिखा है कॉना बी-ए-ड पराबर है A, B, E, K यानि B, A, D ध्यान से देखो कौन B, A, और D यानि ये जो कौन है ये ये जो बन रहा है भाई अगर इसको आप थोड़ा अलग करके देखोगे तो ये ऐसे दिखेगा ऐसे ये दिख रहा है न ये कौन किसके बराबर है आप ध्यान दीजिए करा A, B, E यानि A, B, E मतलब ये कौन अगर हम देखेंगे तो ऐसे दिखेगा समझ में आ रहा है ये मैंने थोड़ा ज़्यादा डाउन कर दिया ये इतना डाउन नहीं होगा मतलब कुछ ऐसे दिखेगा ठीक है ये कौन दोनों क्या है बराबर है ये मैंने चिन्द लगा दिया जिस पर मैंने सिंगल ये लाइन कीचा वो क्या है दोनों कौन बराबर है ये और ये दोनों क्या है आपस में बराबर है ऐसा दिया गया है आगे देखो क्या कहता है देखिए इसके आगे कह रहा और कौन E, P, A कौन? E P A ध्यान दो E P और A यानि ये जो लाइन वाला कोंड बना रहा है कौन सा ये E P और A समझ में आ रहा है ना ये कोंड ये इधर से बन रहा है ना E P A यहाँ पर A है ये किसके बराबर है D P B के बराबर है किसके D P B मतलब जहाँ पर ये डबल लाइन वाला है ना ये ये कोंड किसके बराबर है ये दोनों अपस में बराबर है ये तो आपको दिया है आपसे मांग क्या रहा है पूछ क्या रहा है कहरा कि दरसा ये मतलब सिद्ध कीजिए इंगलिस में बोल लें प्रूब कीजिए D.A.P. सरबांगसम है E.P.B.K कौन? D.A.P. देखो बच्चा D.A.P. मतलब ये जो कौन है D.A.P. इसको सिद्ध करो सरबांगसम है E.P.B.K कौन सा? E.P.B.K कुछ समझ में आया? एक बार फिर से देखो D.A.P. यानि D.A. और P. मतलब जो ये ये कौन है? ये D.A.P. यहाँ ये इसको किसके बराबर सिद्ध करने को कह रहा है? E.P.B.K बच्चा E.P.B.A. इन दोनों कौनों को कह रहा है बराबर आप सरबांगसम सिद्ध कर के दिखाओ हाँ? सिंपल सा हो जाएगा, देखो कैसे? अब लिखो, हल लिखो सलूसन करते हैं हम लोग कुश्चन तो आपने समझ लिया चलिए लिखिए सबसे पहले दिया है गिबन देखो समझने में ज़्यादा टाइम लगता है दिया है हमें क्या क्या दिया है? इपी ए बराबर बी डी पी बी यह दिया है आप सबको पता है दिया है कि नहीं इपी यह बराबर डी पी बी ठीक? इपी ए ठीक है? यह कोण इधर वाला? डी पी बी के बराबर है यह दोरों क्या है बराबर है? इसमें हम एक काम करेंगे इपी ए प्लस आप लिखो एंगल इपी ए प्लस इसमें लिखो एंगल इपी डी ठीक है? और इक्वल अभी मैं आपको रिजन बता रहा हूँ क्या हो रहा है? यह है डी पी बी और एंगल इपी डी ऐसा मैंने क्या किया पता है? इतर लिखो प्रेकर्ड में लिखो कोण इपी डी दोनों तरफ जोडने पर दोनों तरफ जोडने पर एड किया गया, क्यों किया गया अब देखो, आगे मैं आपको region बताऊंगा, और हाँ, आगे देखो, अगर ऐसा आप करोगे, तो क्या होगा पता है आपको, ये आपको मिल जाएगा, angle a, p, and d, ठीक है, अभी ध्यान दो मैं आपको आगे बता रहा हूं, आप इसे जल्दी से इधर दिख रहा है ना ठीक है थोड़ा सा रुको यह कैसे आ रहा मैं आपको समझा रहा हूं ध्यान तो जैसे अगर हम E.P.A जोड़ेंगे किसमें E.P.D. में ध्यान दो E.P.A हम जोड़ रहें किसमें E.P.D. में E.P.D. में यानि कुल मिला कि यह समझो कि E.P.A यह एंगल हम E.P.D. में जोड़ रहें E.P.D. यह दोनों जोड़ेंगे तो एक नया एंगल बनेगा एक नया एंगल कॉन सा बनेगा यहां देखो ध्यान से E.P.D. बनेगा ठीक है E.P.D. बनेगा और जब हम D.P.B. जोड़ेंगे D.P.B. म E.P.D. में यह एंगल जोड़ेंगे यह ठीक है तो यह मिला कि एक नया कॉन बन जाएगा बोलो बन जायागा न जिसका नाम होगा क्या होगा B.P.E. क्या होगा B.P.E. मतलब यह पूरा एक सीधा हो जाएगा और यह जूड़ के पूरा एक इधर को सीधा हो जाएगा तो इसमें एक चीज और है लिखो तिर्भुज तिर्भुज किसमें किसमें D.A.P. और D.A.P. मतलब यह तिर्भुज यह पूरा D.A.P. बराबर है E.B.P. के D.A.P. इक्वल तिर्भुज नहीं मतलब हमें इन दोनों तिर्भुजों की सहायता से लेना है मतलब जो भी आगे हल क करना है तो लिखो तिर्भुज इतना और तिर्भुज कौन सा एक दूसरा वाला जो बन रहा है E.B.P. E.B.P. मतलब इधर वाला जो पूरा तिर्भुज बन रहा है यह तिर्भुज और यह तिर्भुज ठीक है E.B.P. ठीक है इतना समझ में आया ना अब देखो इसमें दो कौन बराबर दिये हैं अगर आपको नीचे दिख रहा है तो मैं नीचे लिख सकता हूं नीचे दिख रहा है अभी हम लिख सकते हैं नीचे बिल्कुल टैंसन मतले ना थोड़ा समझने की कोशिस करोगे बच्च दिया है गीवन अभी हमने पढ़ा था ना ठीक है इसको लिखो जल्दी इतना करो इतना करो फिर आगे चलते हैं अगर कोई डाउट हो का ता आप कमेंट करके बताना चलो अब चलो एक नए पेट से एक नए पेट से देखो हमने क्या क्या किया भई अभी अभी आपने देखा हमने कई चीजें बराबर कर लिया अब हम क्या करेंगे पता है आपको एक कोण हमने बराबर दिखा दिया अभी आपने देखा था अभी मैं फिर लिख दूँगा एक सा मतब्द्र है आप थोड़ा भीडियो बैक करोगे को नियो उसकते संक्रांण करना है तो हम ये बराबर भी पी कर सकते हैं निया पी लिखतो चाहिए जो भी समझो तो आप लिखो एपी बराबर भी पी ऐसा क्यों है लिखो कारा लिखो P AB का मद्धे बिंदु है अगर मद्धे बिंदु है तो भाईया दोनों को दो भाग में बाटेगा ना मिश्टर पंकर जी बहुत काई परेसान हो रहे है आप लोग कमेंट करके किरन मोर्या, अनुच, सुदान्सु सुरेश, मोहीद, मनीश और कौन है, अनुच, मैं कमेंट देख रहा हूँ देखो, बहुत से बच्चों के कमेंट हाइड भी हो जा रहे है उनको आप लोग को नहीं दिख रहा होगा, पब्लिश नहीं हो रहे है तो आप कमेंट के पीछे मत बढ़ो लेकिन इसमें समीकरण 1 में अभी क्या दिया था, आपने देखा था समीकरण 1 में देखो दिया था, अभी मैंने मिटाया दिया ना लिखो, एंगल APD किसके बराबर था, एंगल APD था BPA के बराबर था B, P, A के बराबर था अभी अभी समी करण 1 मैंने मिटाया था ना लिखो समी करण 1 से थोड़ा बैक करके देख लो हो जाएगा ठीक है अब आप लिख सकते हो आता हां देखो ये कौन बराबर हो गया भूजा बराबर हो गया ये कौन बराबर हो गया अब लिखो अधा ट्रैंगल d a v a p a d a p kyaoutingस किसके triangle e b p kyu tea as a B поряд में लिखो by as a Hindi में लिख लें जहेंगे कौन भुजा कौन सर्बान्क संथा से ये क्या हो गया बराबर हो ठीक है इसमें दूसरा सवाल पूछ रहा था बच्चा दूसरा सवाल इसमें एक और भी पूछ रहा था कि AD जो है वो BE के बराबर है इसको सिद्ध करना था अब रेकर्ट में लिखो ये दोनों बराबर है क्यों by CPCT CPCT पढ़े हो ना लिखो रेजन लिख दो लंबा सा क्योंकि सर्वांग सम्तिर्बुच की संगत भुजाएं बराबर होती है का इंग्रियंस ट्रेंगल की कर्स्पॉंडिंग एंगल हमेशा क्या होती इक्वल होती है लिख दो by CPCT तो हो गया आपका ये कुश्चन तो बच्चो सब्सक्राइब को ज्यादा सेर करिए जितने ज्यादा बच्चे जूडएंगे उतनी बड़ी कलाथ चलेगी